Hello everyone, welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग 14 नवंबर बाल दिवस पर एक दमदार भाषण सीखेंगे। और अगर आप इस भाषण का चुनाव करते हैं और अपने मंच पर, अपने स्कूल में, जहाँ पर भी आप बोलना चाहें, अगर आप ये भाषण बोलते हैं और लोग आपकी काफ़ी तारीफ़ करते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा अगर आपकी तारीफ़ हो। ठीक है, तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, बाल दिवस है आज साथियों, आओ खेलें खेल। जगह जगह पर मची हुई है खुशियों की रेलम पेल। बरसगांठ चाचा नेहरू की फिर आई है आज, उन जैसे ने, नेता पर सारे भारत को है नाज। देखिए, किसी भी भाषण की शुरुआत अगर आप एक कविता से करते हैं तो आपके भाषण में चार चांद लग जाते हैं। ठीक है, तो आप एक कविता से शुरू करिएगा तथा कविता से ही अंत कीजिएगा। इसके बाद देखिए, आदरणीय प्रिंसिपल सर, अगर मैम है तो मैम लिखेगा, आदरणीय प्रिंसिपल सर, शिक्षकों और मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बाल दिवस की शुभकामनाएं देती हूँ या फिर देता हूँ। आज हम सभी यहाँ बाल दिवस मनाने के लिए एकत्र हुए हैं। सबसे पहले मैं आपको बता सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि 14 नवंबर को बाल दिवस क्यों मनाया जाता है। दोस्तों, 14 नवंबर को महान भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित Jawaharlal Nehru का जन्मदिन है। Jawaharlal Nehru बच्चों से बहुत प्यार करते थे या फिर बेहद प्यार करते थे। बच्चे भी उन्हें चाचा नेहरू के नाम से बुलाते थे, इसलिए उनके सम्मान में हर वर्ष 14 नवंबर यानी उनकी जयंती को बाल दिवस के तौर पर मनाया जाता है। पंडित नेहरू कहते थे, आज के बच्चे कल के भारत का निर्माण करेंगे। बच्चे ही इस देश का भविष्य हैं, इसलिए ये जरूरी है कि उनकी शिक्षा एवं कल्याण पर विशेष ध्यान दिया जाए। हम जितनी बेहतर तरह से बच्चों की देखभाल करेंगे, राष्ट्र निर्माण भी उतना ही बेहतर होगा। बाल दिवस समारोह का आयोजन देश के भविष्य के निर्माण में बच्चों के महत्व को बताता है। बच्चे राष्ट्र की बहुमूल्य संपत्ति होने के साथ ही भविष्य और कल की उम्मीद हैं, इसलिए उन्हें उचित देखरेख और प्यार मिलना चाहिए। भारत के आज़ाद होने के बाद बच्चों के विकास, उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य को लेकर सरकार ने कई योजनाएं बनाई हैं, लेकिन आज भी बहुत से बच्चों को उनका अधिकार नहीं मिल पाता है। बाल दिवस का अर्थ है पूर्ण रूप से बाल दिवस का अर्थ पूर्ण रूप से तब तक सार्थक नहीं हो सकता जब तक हमारे देश में हर बच्चे को उसके मौलिक बाल अधिकारों की प्राप्ति ना हो जाए।
बाल शोषण और बाल मजदूरी का पूरी तरह से खात्मा होना चाहिए। आर्थिक कारणों से कोई बच्चा शिक्षा पाने से वंचित नहीं रहना चाहिए। बाल कल्याण के लिए चल रही सभी योजनाओं का लाभ बच्चों तक पहुंचना चाहिए। बाल दिवस के अवसर पर हम सबको मिलकर बाल अधिकारों के प्रति जागरूकता फैलानी चाहिए। बाल दिवस और चाचा नेहरू पर मेरे विचारों को आपने सुना, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक छोटी सी कविता के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देना चाहूंगी या फिर चाहूंगा। बच्चे यदि संस्कार पा गए, देश सबल यह होगा। बच्चों की प्रश्नावलियों से, बच्चों की प्रश्नावलियों से हर सवाल हल होगा। बच्चे गा सकते हैं जग में अपना गौरव गान। बच्चे के मन में बसते हैं सदा स्वयं भगवान। जय हिंद, जय भारत।